हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे, जहाँ पे आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं REVENUE EXPENDITURE का एक छोटा सा टॉपिक। एग्जाम के तौर पे दोनों टॉपिक आपके REVENUE EXPENDITURE और इससे जुड़ा हुआ बिल्कुल क्लोज फ्रेंड जो इसका है दैट इज़ कैपिटल एक्सपेंडिचर, जो क्लोज तो है बट इससे बिल्कुल डिफरेंट है, वो दोनों टॉपिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको एक शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ सकता है या फिर आपसे जो है इन दोनों का बीच का डिफरेंस पूछा जा सकता है। सो इंडिविजुअली भी दोनों की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है एग्जाम के, और यहाँ पे दोनों के बीच के डिफरेंस को भी यहाँ पे पूछा जा सकता है। <clears throat> या फिर आपसे जो है केस स्टडी बना करके पूछी जा सकती है, जहाँ पे आपको जो है चार से पाँच अलग-अलग तरीके के एक्सपेंडिचर के एग्जाम्पल दिए जाएँगे और आपसे पूछा जाएगा कि भैया रिकॉग्नाइज कीजिए कि क्या ये एक REVENUE EXPENDITURE है या फिर ये है एक कैपिटल एक्सपेंडिचर। यानी कि जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल आपको बोल दिया जाएगा कि this person X Y Z ने जो है अपने बिजनेस में ये एक एक्स्ट्रा खर्चा, ये वाला एक खर्चा किया है, अब आप बताइए कि क्या ये एक्सपेंडिचर आपका REVENUE EXPENDITURE की तरह ट्रीट किया जाएगा या फिर एक कैपिटल एक्सपेंडिचर की तरह ट्रीट किया जाएगा। सो, इस तरीके से क्वेश्चंस बन जाते हैं। सो कॉन्सेप्ट समझना is very important, otherwise you will not be able to solve that case study वाला question. Okay, now let's start. Look, whenever you start a business on daily basis आप बहुत सारे खर्चे करते हो। बहुत सारे खर्चे यानी कि जैसे कि आपके छोटे मोटे खर्चे से लेकर के बड़े खर्चे तक, जैसे कि फिक्स्ड एसेट तक लेना भी आप जो है खर्चा करते हो, या फिर छोटा सा स्क्रू ड्राइवर लेना, या फिर कंपनी के लिए जो है स्टेशनरी का छोटे मोटे पेन पेंसिल वगैरह सब लेना, या फिर रॉ मटेरियल लेना। देखो, कुछ ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो कि आपने किए हैं ऐसी चीज़ों पे जो कि आप कुछ ही समय में खा पी के ख़त्म कर जाओगे। आप अपनी कंपनी में एक पेन लेके आए, पेंसिल लेके आए, भैया स्टेशनरी का सामान चाहिए, लोग काम कर रहे हैं उनको स्टेशनरी चाहिए, तो लेट्स सपोज ये पेंसिल लेके आए दो रुपया की, दो रुपया की, टू रुपीज़ की, ठीक है, जितनी वैल्यू आपके दोस्तों की है उतनी वैल्यू उस पेंसिल वाली है। तो यहाँ पे टू रुपीज़ की आप पेंसिल लेकर के आए, तो ये टू रुपीज़ की पेंसिल माइट बी पॉसिबल आप इसको महीना डेढ़ महीना खींच लोगे या फिर जो है दो दिन में ख़त्म कर दोगे। अगर मेरी तरह हुआ तो कोई स्टाफ घर उठा करके ले जाएगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे आपकी ये पेंसिल जो है थोड़े टाइम पीरियड तक ही यूज़ होने वाली है आपके बिजनेस में। तो ऐसी चीज़ें, ऐसे खर्चे चूँकि आपने कुछ इन चीज़ों पे किए हैं जिसका आप लॉन्ग टर्म तक फ़ायदा नहीं ले सकते हो, उसको सिर्फ शॉर्ट टर्म तक आप जो है फ़ायदा लोगे, कंज्यूम कर लोगे, या शॉर्ट टर्म तक ही वो आपके पास रहने वाली है। ऐसे जितने भी खर्चे होते हैं उसको आप REVENUE EXPENDITURE के तौर पर ट्रीट करते हैं, उसको कहा जाता है REVENUE EXPENDITURE, जिसको बहुत ज़्यादा लंबे समय तक आप अपने बिजनेस में कंसीडर नहीं कर सकते हो या फिर अपने बिजनेस में उसका यूज़ नहीं कर सकते हो, राइट। जैसे अब देखो, हम अपने बिजनेस में वेरियस तरीके के एक्सपेंडिचर करते हैं ऑन डिफरेंट डिफरेंट आइटम, कई तरीकों पे, और ये कुछ आपके कंज्यूमेबल होते हैं और कुछ ड्यूरेबल होते हैं। कंज्यूमेबल यानी कि जिसको आप कंज्यूम कर लेते हो बहुत जल्दी, ख़त्म कर देते हो एक छोटे टाइम पीरियड में, और ड्यूरेबल मीन्स जो कि बहुत लंबे टाइम तक चलता है, ठीक है, दो दूर तक चलेगा, तो वो ड्यूरेबल वाले भी आपके कुछ ऐसे खर्चे होते हैं। सो यहाँ पे जो कंज्यूमेबल है जिसको आप बहुत जल्दी ख़त्म कर दोगे, बहुत ज़्यादा, अ, लेट तक उसको आप अपने पास नहीं रखने वाले हो या फ़ायदा नहीं लेने वाले हो, वो आपके जो है REVENUE EXPENDITURE कहलाएँगे। ऐसे बेनिफिट ऑफ एक्सपेंडिचर जो कि कंज्यूमेबल है, जो कि आपके शॉर्ट पीरियड के लिए डिराइव्ड होते हैं, उसको आप यहाँ पे REVENUE EXPENDITURE कहते हैं। बट केसेस जैसे कि आपका फर्नीचर है वो ड्यूरेबल में आता है, यूटेंसिल्स है, बर्तन है, कुछ आपके और बेनिफ-, चीज़ें हैं जो इसका बेनिफिट आप कई समय तक लोगे, एक साल, दो साल, तीन साल, मतलब थोड़ा लंबे समय तक लोगे, उसको आप जो है फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर के तौर पे ट्रीट करते हो। जहाँ पे आपका बेनिफिट्स जो है एक्सपेंडिचर का वो is not likely to be available more than one year, जो एक साल से ज़्यादा रहने की जिसकी कोई गुंजाइश नहीं है या नहीं रह, होने वाला, उसको आप REVENUE EXPENDITURE की तरह ट्रीट करोगे। ताकि सो ऑल एक्सपेंसेस, जो भी आप एक्सपेंसेस कर रहे हो अपने रेगुलर कोर्स ऑफ बिजनेस में, वो सारे आपके जो है REVENUE EXPENDITURE के तौर पे निकल के आते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, आपने कंपनी को, कंपनी के लोग यहाँ पे काम कर रहे थे, कंपनी के काम हो रहे थे, तो उनको वेजेस दिए जा रहे थे, सैलरी दी जा रही थी, ऑल आर एक्सपेंसेस, बट इसका बेनिफिट आपको सिर्फ एक शॉर्ट पीरियड के लिए मिल रहा है। आपने एक महीने की सैलरी दिया और आप ये सोच रहे हो कि एम्प्लॉय चार साल तक मेरे पास ही लगा रहेगा, काम करेगा, नहीं, एक महीने की सैलरी दिया, वो एक महीने की सैलरी का काम करके ही देगा। सो यहाँ पे जो वो रेवेन्यू आपको जनरेट होकर, अ, करके वहाँ से मिल जाएगा। तो ये जो आपका खर्चा है, ये जो आपका अमाउंट है, जो कि एक्सपेंस है आपका सैलरी का, वेजेस का, रेंट का, ये सारे आपको एक शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए ही बेनिफिट देते हैं और इसीलिए इसको REVENUE EXPENDITURE कहा जाता है। एक्सपेंडिचर जो कि आपने गुड्स बाय करने के लिए यूज़ किए हैं, लेट्स सपोज मैं ट्रेडिंग का काम करती हूँ, फ़ोन खरीदती हूँ और बेचती हूँ, तो मैंने फ़ोन खरीदा और बेचा, खरीदा और बेचा, तो यहाँ पे जो इसको खरीदने का खर्चा है, जो रॉ मटेरियल को खरीदने का खर्चा है, जो प्रोडक्ट को खरीदने का खर्चा है, अगर मैं ट्रेड कर रही हूँ यानी सिर्फ खरीद बेच कर रही हूँ, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, वो एक्सपेंसेस जो कि आपने इंकर्ड किए हैं बाय करने के लिए, बाय करने के लिए जो एक्सपेंसेस आपने लिए हैं, यानी कि सामान, अ, खरीदने के लिए जो एक्सपेंस आपने किया है, वो आपका जो है एक्सपेंडिचर REVENUE EXPENDITURE कहलाएगा। ओके, और साथ ही साथ लेट्स सपोज आपने जो है, अ, मटेरियल लिया है फॉर मैन्युफैक्चरिंग, वो भी आपका REVENUE EXPENDITURE कहलाएगा। नेक्स्ट इज एक्सपेंडिचर जो कि इंकर्ड हुआ है आपके फिक्स्ड एसेट को मेंटेन करने के लिए। देखो बेटा, कई बार क्या होता है, फिक्स्ड एसेट है, ठीक है, उसमें हर साल दर साल कुछ ना कुछ रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि आपकी स्कूटी ले लो, स्कूटी क्या है, जैसे कि आपका एक लॉन्ग टर्म उसका बेनिफिट आप लेते हो, कई साल आप उसको चलाओगे, तो स्कूटी जो है आप लॉन्ग टाइम चलाओगे, लॉन्ग टर्म बेनिफिट उसमें से लोगे। बट यहाँ पे एक चीज़ आप देखना कि हर, अ, कुछ टाइम पीरियड में आपको जो है उसका इंजन ऑयल चेंज कराना पड़ता है, इंजन ऑयल में कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं। So these are what, these are एक फिक्स्ड एसेट तो है, बट स्टिल उसमें कुछ ना कुछ आप खर्चा कर रहे हो। तो ये जो इंजन ऑयल आप डलवा रहे हो उसका बेनिफिट आप लॉन्ग टर्म तक नहीं लेने वाले, वो एक शॉर्ट टर्म तक का ही बेनिफिट आपके पास रहेगा। उसका बेनिफिट या उससे जो डिराइव्ड होने वाला एक आपको अच्छी चीज़ है वो आपको लॉन्ग टर्म तक नहीं मिलेगी। सो, ऐसे खर्चे जो कि आपके इस तरीके के खर्चे हैं जिसको लॉन्ग टर्म तक आपको नहीं मिल रहा है, चाहे वो आपने फिक्स्ड एसेट पे खर्च किया हो, स्टिल वो आपका REVENUE EXPENDITURE है। ओके, तो रिपेयर करा लेना आपकी मशीनरी को या मेंटेन करना फिक्स्ड एसेट को, ठीक है, रिपेयर करना, रिवॉर्ड्स करना, वो आप बिल्डिंग को भी या मशीनरी को भी, तो ये सारे भी आपके जो है REVENUE EXPENDITURE ही कहलाएँगे।
Next is interest on loan borrowed for running the business. आपने बिजनेस को चलाने के लिए जो है लोन लिया है, तो वो जो लोन लिया है अगर आप उसका बिजनेस, अ, इंटरेस्ट पे कर रहे हो, ठीक है, यानी कि वर्किंग कैपिटल आपने ली है, तो उसको जो है आप यहाँ पे REVENUE EXPENDITURE की तरह ट्रीट करोगे। बट लेट सपोज आपने बिजनेस को, आपने कमेंस, अ, कमेंसमेंट होने से पहले ही आपने कोई लोन लिया, बिजनेस शुरू होने से पहले लोन लिया बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, तो फिर आप उसको एज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर लेकर के चलोगे जो आप उसका इंटरेस्ट दोगे। लीगल चार्जेस, अगर आपने जो है लेट सपोज कोई बिजनेस के लिए लीगल चार्जेस दिए हैं, लीगल एक्सपेंसेस दिए हैं, या फिर आपने जो है अपने डेटर से कलेक्शन करने के लिए कुछ पैसा खर्च कर दिया, या फिर जो है आपने कोई, अ, एक आपका डैमेज सूट, सूट चल रहा था फॉर डैमेज का, वो आपका चल रहा है, उसके लीगल चार्जेस है, तो ये सब भी आपके जो है REVENUE एक्सपेंसेस में आए, अ, एक्सपेंसेस की तरह ट्रीट किए जाएँगे। So I hope you understood this whole topic guys, and let me, uh, uh, okay, in next video we will cover the next topic, that is capital expenditure. So don't forget to watch that too, because exam में दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और दोनों को ही मिला करके क्वेश्चन बन सकता है। So till then, take care of yourself and take care of your health. Let's see you in the next video. Bye.